नमस्कार दोस्तों, मैं हूं मुक्ता दीक्षित astrologer. जन्म कुंडली, हस्तरेखा, रत्न vastu, ज्योतिष और शेयर बाजार की astrology के लिए आप हमारे चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। सही और सत्य जानकारी के लिए जो भी गणनाएं निकाली जाती हैं astrology के आधार पर होती हैं और आप बहुत से वीडियो देख रहे हैं जो कि अधिकांश सत्य ही जाते हैं। कभी कोई मिस्टेक हो जाती है, लेकिन जो है अधिकांश हमारे वीडियो और हमारी जो प्रेडिक्शन रहती हैं 80 से 90% तक सही जाती हैं और ये आप खुद भी बात कर सकते हैं वीडियो को देख करके। और आज हम बात करेंगे, क्योंकि सूर्य जो है मिथुन राशि को छोड़ करके कर्क राशि में कल प्रवेश करने वाले हैं शाम को चार बजकर पैंतालीस मिनट से, और पुनर्वसु नक्षत्र रहेगा। तो इसके प्रभाव से क्या मार्केट पर प्रभाव पड़ेगा, क्या स्थिति रहेगी राशियों पर, तो ये सारी जानकारी मैं आपको दूंगी। तो सबसे पहले चैनल को लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए और जन जन्म कुंडली हस्तरेखा दिखलाने के साथ साथ जो है आप शेयर बाजार में gold, silver, Nifty, Nifty bank, copper आदि की जो है तेजी मंदी प्राप्त कर सकते हैं। बहुत से लोगों का जो है मैसेज है कि आप स्टॉक के बारे में बतलाइए, तो जी हाँ, थोड़े से थोड़ा सा रिसर्च चल रहा है ताकि आपको उसके बारे में भी सही जानकारी मिल सके, आप उसमें लाभ ले सकें। जैसा कि आप लोगों को राशिफल से बहुत लाभ होता है, बहुत से लोग मैसेज में कमेंट्स बॉक्स में लिखकर भी बतलाते हैं, और जिनको हानि होती है राशिफल के कथन अनुसार कि आपको हानि का योग बना है, तो वह भी इस चीज़ की सत्यता को जान सकते हैं और जो लाभ ले रहे हैं वह भी वह भी इस चीज़ को जानते हैं। तो जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद है लाभ लेने के लिए। और अब हम देखेंगे कि पुनर्वसु नक्षत्र में सूर्य जो हैं वो क्या काम करेंगे, क्या प्रभाव रहेगा, और साथ ही कर्क राशि, तो कर्क राशि जो रहती है चंद्रमा की राशि है, जल राशि है। तो जैसे जैसे ग्रहों की स्थिति युति बनती है, मार्केट में आपको तेजी और मंदी के योग देखने को हमें मिलेंगे। लेकिन जब भी कर्क राशि में सूर्यदेव आते हैं तो अन्न संबंधी जो बाजार रहता है एनसीडीएक्स, इसमें जो है हमें कुछ मंदी देखने को मिल सकती है। इसके साथ जो है एमसीएक्स गोल्ड सिल्वर वाला जो मार्केट रहेगा, इसमें भी साधारण तेजी के योग आपको देखने को मिलेंगे। और शेयर बाजार में भी कुछ मद्दी के बाद जो है कुछ उछाल के योग हमें देखने को मिलेंगे। तो यह रही सूर्य के कर्क राशि के प्रभाव, क्योंकि सूर्य जो है जीरो डिग्री पर है, तो जीरो से लेकर के छः डिग्री तक जो रहते सूर्य जब भी रहते हैं कुछ तेजी के योग बनाते हैं। फिर इसके साथ ग्रहों की क्या युति का क्या प्रभाव पड़ रहा है, कौन से ग्रह से युति बन रही है, तो ये सारी चीज़ें, क्योंकि अभी कर्क राशि पे मंगल पहले से विराजमान है, साथ में शुक्र हैं, तो जब सूर्य शुक्र और मंगल का योग बनेगा तो मार्केट में धमाल हो सकता है। तो ये स्थिति देखने के लिए हमें कब कैसी स्थिति बनेगी ग्रह की और क्या गोचर रहेगा, उस समय इस स्थिति का अंदाज हम लगा सकते हैं कि आखिर ऐसा क्या-क्या हो सकता है। तो ये सारी चीज़ें भी हम आपको धीरे-धीरे वीडियो के माध्यम से बतलाएंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे कि पुनर्वसु नक्षत्र में जब सूर्य आते हैं तो किस मार्केट के लिए और किन-किन चीज़ों के लिए तेजी कारक हैं, तो ये सारी जानकारी मैं आपको बतला रही हूँ।
जैसे रुई है, सोना है, चांदी है, गुड़ है, कपास है, खांड है, बिनौला है और आपका अलसी है, सरसों है, लाख है, तिल, ज्वार, मोठ, बाजरा, उड़द, नमक, चावल, सब्जी और हर्रड़, सुपारी, नारियल और केसर, मजीठा, नील, सरसों, गुग्गल आदि सुगंधित पदार्थ जो भी जे किराने के पदार्थ हैं, इन सारी चीज़ों में जो है हमें तेज़ी देखने को मिलेगी। तो इस प्रकार से सूर्य का यह प्रभाव है। लेकिन अब सभी राशि वालों को तो लाभ नहीं हो सकता, ना किसी की किस्मत में तीसों दिन लाभ के योग रहते हैं और कुछ ही समय व्यक्ति के लिए महीने में चार, पाँच, छः, आठ या दस दिन जो रहते हैं लकी रहते हैं, जब हमें पूर्ण लाभ के योग बनते हैं। तो सबसे पहले अब हम सूर्य देव जब राशि प्रवेश करें हैं कर्क राशि में, तो आपके लिए राशि के अनुसार क्या लाभ दे सकते, क्या हानि दे सकते हैं, ये भी जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। और तो जैसे मेष राशि वालों के लिए सूर्य का जो गोचर रहेगा मिश्रित फल देने वाला रहेगा, कुछ लाभ कुछ हानि के योग बनेंगे, लेकिन कार्य व्यापार से संबंधित आपको विशेष लाभ के योग बनेंगे, धन संबंधी आपको लाभ के योग बनेंगे और जो रुके हुए काम हैं आपके पूरे हो सकते हैं। वृषभ राशि वालों के लिए जो है सूर्य का गोचर जो है पराक्रम पर हो रहा है, आपके सारे मनोवांछित कार्यों में सिद्धि होगी। भूमि, वाहन, भवन यदि आप कोई काम सोच रहे हैं तो इनसे संबंधित और कोई नया कार्य करने की सोच रहे हैं तो इसमें भी आपको सफलता की प्राप्ति होगी। मिथुन राशि वालों के लिए जो है लाभ का योग है, आपको धन से संबंधित, कुटुंब परिवार से जो आपका रुका हुआ धन है इससे संबंधित आपको लाभ हो सकता है। कर्क राशि वालों के लिए जो है आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा, उत्तम रहेगा और विशेष प्रकार की जो हानियां चल रही थी वह सारी दूर होंगी, मानसिक शांति मिलेगी आपको और कार्य सिद्ध होंगे और कार्य व्यापार से भी आपको लाभ के योग बनेंगे। सिंह राशि वालों के लिए जो है हानि का योग होगा, पैसे खर्च होंगे और चल धन हानि हो सकती है। किसी बड़े कार्य व्यापार के लिए जो है अधिक अप्लाई ना करें, धन का अधिक व्यय ना करें, नहीं तो आपको नुकसान उठाना पड़ सकता है। इसके बाद हम देखेंगे कन्या राशि वालों के लिए जो है पूर्ण लाभ का योग बन रहा है। आपके जो भी रुके हुए काम हैं वे सारे पूरे होंगे और जिन जिन से आपको पैसे लेने थे वह भी आपको मिल सकते हैं। किसी नए काम में पैसा लगाना चाहते हैं तो वह भी आपके लिए लाभकारी रहेगा। अब हम तुला राशि के लिए देखते हैं तो तुला राशि वालों के लिए भी पूर्ण लाभ का योग सूर्यदेव बना रहे हैं। गोचर में दशम स्थान पर है, दशम स्थान कार्य सिद्धि देने वाला रहता है, तो आपको सभी प्रकार से कार्य सिद्धि, धन धन प्राप्ति के योग, रुके हुए कार्यों जो है आपके बनेंगे। तो इस प्रकार से आपके लिए भी जो है सूर्य का गोचर लाभकारी रहेगा। इसके बाद हम देखते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए जो है पूर्ण लाभ का योग है। आपको हर तरफ से सूर्यदेव की सहायता मिलेगी, आपके सारे काम सिद्ध होंगे, आप लाभ ले सकते हैं हर तरीके से।
धनु राशि वालों के लिए जो है हानि का योग बन रहा है। आपका स्वास्थ्य और कार्य व्यापार में कुछ हानि के योग आपको देखने को मिलेंगे। भाग्य आपका साथ नहीं देगा, धन हानि हो सकती है, स्वास्थ्य आपका प्रभावित हो सकता है, तो इसलिए अपने स्वास्थ्य का जरूर ध्यान रखिए। गुप्त रोगों से आपको कष्ट हो सकता है। अगला हम देखेंगे मकर राशि वालों के लिए कुछ लाभ कुछ हानि का योग बन रहा है। पारिवारिक दाम्पत्य जीवन में कुछ हानि उठानी आपको पड़ सकती है, वाद विवाद कलह हो सकता है और इसके साथ कुछ धन हानि के योग भी बन रहे हैं, तो बड़ा अमाउंट लगाकर कार्य व्यापार ना करें। कुंभ राशि वालों के लिए हम देखते हैं तो कुंभ राशि वालों के लिए जो है हानि का योग ही है, शत्रुओं से आपको प्रबलता मिलेगी, लेकिन कार्य क्षेत्र के संबंध में कुछ आपको लाभ प्राप्त हो सकता है। मीन राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग है। बाजार से, share market से, विद्या से, बुद्धि से, ज्ञान से, जिस भी तरीके से आप काम करना चाहते हैं सबसे आपको बेनिफिट के योग बन रहे हैं। भाग्य भी आपका साथ देगा और कार्यों में आपकी सिद्धि होगी। तो इस प्रकार से जो है सूर्य जब गोचर में कर्क राशि में आते हैं तो क्या आपको प्रभाव देते हैं, इसका प्रभाव मैंने आपके लिए वर्णन किया है। तो 16 तारीख से लेकर के जो है 16 अगस्त के बीच में ये सारी चीज़ें आपके साथ घटित हो सकती हैं। अगला जो है अगला वीडियो आपके लिए बनेगा, तो ज़रूर आप उस वीडियो को देखिएगा, जिसमें कि मार्केट में जो है आपके स्टॉक रहते हैं, इसके बारे में थोड़ा सा सर्च चल रहा है। जैसे ही हम इसमें क्लियर होते हैं ज़रूर आपके लिए स्टॉक के बारे में बताना शुरू करेंगे। चैनल को अधिक से अधिक लाइक सब्सक्राइब जरूर कीजिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।